मास्टर साब आज घोड़े पर सवार में, पूरे गाउं में भ्रमन कर रहे हैं स्थानिय भेशभूसा में लोग मास्टर साब का स्वागत कर रहे हैं ये सब इसलिए हु रहा है क्योंकि गुरु जी का इस स्कूल में आखरी दिन है वो रिटायर हो रहे हैं गाउंवालों के इस सम्मान को देख कर तो यहीं लगता है कि गुरु जी का इस गाउं में काफे सम्मान था क्योंकि वो बच्चों को पूरे मन से पढ़ाते थे स्कूल आते हैं और समय बर बच्चों को नए नए आयाम सिखाते है वियायाम के छेत्र में भी वे प्रती दिन चार बजे से साड़े चार बजे तक वे बच्चों को वियायाम का महत्व समझाते हैं और उनको घर में भी सुबह उठने और पढ़ने का वे बार बार पालकों को पुला कर भी समझाते रहते हैं और उनकी गाओं में एतनी अच्छी छबी है कि आज विदाई समारों में पूरे गाओं में गोडे पर दूले के रूपे पूरे प्रबार पेरी निकाली गई और घरों घर से उनके स्वागत में रागोरी डालकर उनका घरगर आरती उतारी गई यह पूरी तस्वीर है बैतूल के मुलताई की जहांके प्रात्वे के स्कूल में टीवी सिवतकर हेडबास्टर थे न सिर्फ गाओं वालों के बलकि उनके साथ पढ़ाने वाले शिक्षक भी यही मानते हैं कि गुरु जी पूरी जिन की इमानदारी से काम करते रहें चाहे अमीर का बच्चा हो या घरीब का हर बच्चे को उन्होंने अच्छी शिक्षा देने की कोशिश की और ऐसा ही वो विश्वास भी रखते थे यह हमारे साथी सिक्षक सिरी टीसी सेवत कर जी यह एक प्रेरना दायक सिक्षक रहे हैं बच्चों को उन्हें बड़े प्रेरना सुरोत और मारदासर गूप में और गतिविधी आधारित सिक्षन दिया हुआ है और पूरे गावालों ने उनका सम्मान करते भी है इनका ग्रामिल जनों का ऐसा ही सम्मान प्राप्त हो हमारे पत्तन विकास खंड के प्रात्मिक शाला पंड़ी डाना के सिक्षक है टीसी सेवत कर दी और उनका अपने ग्रामिलों के साथ बच्चों के साथ जो लगाव उनकी जो समरकॉन भावना यह इतनी उपलबधी मै रही कि ग सम्मान प्रगट करने के लिए आभार प्रगट करने के लिए ग्रामिल जनों के द्वारा उनको लेकर उनको अपने प्रदर्शन किया अपनी भावनाओं का प्रदर्शन है ग्रामिल जनों का अपनी प्रदर्शन है ग्रामिल जनों का अब यही हर सिक्षक के अंदर भी होना चाहिए और हर विभाग गर्व करता है ऐसे लोगों पर कि जो अपने विभाग का नाम अपने जो ड्यूटी उनको मिली है उसको करतव परायंटा से यदि अंजाम देते हैं तो लिश्चीत रूप से ग्रामीर जनों में या जो भी संबत लोग है उनको डिकोगनीशन मिलता है जिस वक्त टीवी सेवतकर को विदाई दी जा रही थी उस वक्त पूरा गाउं भावुक था बच्चे अपने प्रिये शिक्षक की विदाई के वक्त यही सोच रहे थे काश गुरुजी कभी रिटायर रही होते बैतूल से राजेश भाटिया की रिपोर्ट